तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को चाइना के घटिया माल के और एक एग्जांपल दूँगा। और दोस्तों, ये असल में चाइनीज़ हथियार है। आप सब लोग इससे पहले भी कई सारे मेरे वीडियो में चाइना के घटिया प्रोडक्ट, खास करके मिलिट्री प्रोडक्टों के बारे में जाने ही होंगे। और आज मैं आप लोगों को चाइना के सो कॉल्ड aircraft carrier के बारे में बताऊँगा। हाल ही के कुछ रिपोर्टों में ये खुलासा हुआ है कि चाइना के पहला डोमेस्टिकली बिल्ड aircraft carrier मतलब Shandong में भी कुछ बड़ा घटना घटा, जिसके बाद ये aircraft carrier क्षतिग्रस्त हो गया। इवन दोस्तों, खाली एक खबर नहीं बल्कि सैटेलाइट इमेजों में इसके कुछ फ़ोटो को भी पब्लिश करते हुए इसके बारे में खुलासा किया गया, जबकि इससे पहले चाइना के टाइप 075 एम्फीबियस जहाजों के ऊपर भी ऐसे ही आग लगने का घटना घट चुका है, जहां पे जहाज़ काफ़ी क्षतिग्रस्त भी हो गया था। तो दोस्तों, चाइना के ऐसे घटिया प्रोडक्ट और घटिया हथियारों के तबाही के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में Shandong aircraft carrier मतलब चाइना के CV-17 aircraft carrier के हार्बर में स्थित एक सैटेलाइट फ़ोटो को जारी किया गया, जहां पे साफ़ साफ़ पता चल रहा है कि aircraft carrier के flight deck के ऊपर एक अजीब सा कलर है, जो देख के लग रहा है कि संभावित कॉम्बैट पेट्रोलिंग के दरमियान या फिर डिप्लॉयमेंट के दरमियान aircraft carrier किसी तरीके का डैमेज का शिकार हुआ। तो दोस्तों, करीबन दो photo सोशल मीडिया में बीते कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ है और ये इवन प्रूफ भी हो चुका है कि ये Chinese aircraft carrier Shandong का ही फ़ोटो है। Shandong का ये फ़ोटो सोशल मीडिया में वायरल होने के बाद इंटरनेशनल एक्सपर्टों के अंदर भी इन फ़ोटो को लेके चर्चा हो रहा है। इवन माना जा रहा है कि ये संभावित 9 मई का फ़ोटो है, जिसे फ़िलहाल जारी किया गया है। फ़ोटो में ये साफ़ साफ़ पता चल रहा है कि aircraft carrier के स्ट्रक्चर में काफ़ी सारे डैमेजेस है, खास करके aircraft carrier के flight deck के ऊपर। इवन दोस्तों Indo Pacific news watching the CCP China threat नामक एक ट्विटर यूज़र के तरफ़ से भी इन फ़ोटो को पब्लिक किया गया और उनके तरफ़ से चाइना के aircraft carrier को लेके मज़ाक उड़ाते हुए ये भी लिखा गया कि कैसे चाइना का ये जो brand new aircraft carrier है वो डैमेज हुआ, जबकि उनके पोस्ट में ये भी ज़िक्र किया गया कि संभावित ये तेज गति से कंस्ट्रक्ट करने का ही एक नतीजा हो। इवन दोस्तों, फ़ोटो को देख के तो एटलीस्ट ये लग रहा है कि flight deck के ऊपर एक बहुत बड़ा क्रैक है। क्रैक के पीछे कई तरीके के कारण हो सकता है, जिनमें aircraft carrier के अंदर भयंकर आग या फिर aircraft carrier के अंदर blast भी हो सकता है। दोस्तों, ये आग या blast कई तरीके के कारणों की वजह से हो सकता है, जबकि संभावित ये चाइनीज़ नौसिखिए पायलटों के द्वारा लैंडिंग के गड़बड़ी के दरमियान एयरक्राफ्ट और aircraft carrier के अंदर टकराव के वजह से भी हो सकता है। वैसे अगर देखें तो चाइना के पास एयरक्राफ्ट कैरियरों को ऑपरेट करने का कोई लंबा एक्सपीरियंस नहीं है और चाइना के द्वारा सबसे पहले 2012 में ही एयरक्राफ्ट कैरियरों को अपने बेड़े में शामिल किया गया था। इस हिसाब से चाइना के बेहतरीन से बेहतरीन एक्सपर्टों के पास भी सिर्फ़ 10 साल का ही एक्सपीरियंस होगा, जो ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को ऑपरेट करने के लिए काफ़ी नहीं है। जबकि दोस्तों, कुछ जगहों में इसके पीछे ये भी तथ्य दिया जा रहा है कि संभावित ये क्रैश लैंडिंग के वजह से भी हो सकता है और क्रैश लैंडिंग के दरमियान लगे हुए आग या फिर टेक ऑफ़ करते दरमियान जो afterburner का आग निकलता है, उसके वजह से भी ये अजीब सा कलर इसके ऊपर दिख रहा होगा। पर दोस्तों, अगर ये afterburner का आग के वजह से ऐसा डिसकलर हुआ है तो इसके पीछे क्या तथ्य है कि इसमें ये क्रैक्स क्यों आया है? अगर कोई एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से खाली एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ़ करने के दरमियान ही afterburner या फिर टेक ऑफ़ के प्रेशर की वजह से उसमें क्रैक आ जाए तो दोस्तों इससे एटलीस्ट ये पता चल जाता है कि वो कोई aircraft carrier नहीं, बल्कि कोई टेम्पररी जहाज़ होगा जिससे एक दो बार ही एयरक्राफ्टों को टेक ऑफ़ कराने के बाद ऐसा नुकसान हो। इवन भारत भी एयरक्राफ्टों को कई सालों से aircraft carrier के ऊपर इस्तेमाल कर रहा है और टेक ऑफ़ और लैंडिंग इंडिया के aircraft carrier के ऊपर भी होता है। अब तक कभी भी कैरियरों के ऊपर ऐसा क्रैक्स का कोई भी खबर नहीं आया। दूसरी तरफ़ छोटे मोटे हादसा तो लगभग हर एक देश के aircraft carrier के ऊपर होता है, लेकिन किसी भी देश के कोई नया नवेला aircraft carrier के ऊपर इस तरीके के क्रैक्स का घटना आज तक पूरा दुनिया में सुनने को नहीं आया। इवन चाइना के ये aircraft carrier फ़िलहाल सबसे नया नवेला एयरक्राफ्ट कैरियरों में से ही एक है। दिसंबर 2019 में ही इसे चाइनीज़ बेड़े में शामिल किया गया था और इस मुताबिक इसका उम्र अब तक दो साल भी नहीं हुआ। और ऐसे में अगर दो साल के अंदर ही जहाज़ टूट के दो टुकड़ा होने के कगार पे आ जाए तो आप लोग समझ सकते होंगे कि चाइना का टेक्नोलॉजी और चाइना का प्रोडक्ट कितना घटिया होता है। जबकि दोस्तों, पिछले बार चाइनीज़ नेवी के द्वारा Shandong aircraft carrier के एक्सरसाइज में शामिल होने के खबर के बाद अब तक इस aircraft carrier को लेकर कोई भी खबर नहीं आया था। इवन जो चाइना आए दिन बड़की मारते हुए अपने हथियारों का प्रदर्शन करता है, उसके द्वारा लगभग दो महीने से aircraft carrier को लेकर कोई भी पेट्रोलिंग या फिर एक्सरसाइज का कोई ज़िक्र नहीं हुआ। लास्ट बार चाइना के नेवी के स्पोक्स पर्सन द्वारा मई दो के दिन ये घोषणा किया गया था कि साउथ चाइना सी के अंदर चाइनीज़ नेवी के इस aircraft carrier का इस्तेमाल करते हुए एक एक्सरसाइज का आयोजन किया गया है, जो बेसिकली अमेरिकी aircraft carrier USS Reagan का साउथ चाइना सी के अंदर आने के बाद अमेरिका को एक जवाब देने के लिए था। पर दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो एक्सरसाइज का घोषणा किया गया था, इस एक्सरसाइज के बाद से ही चाइना के ये aircraft carrier अपने होम पोर्ट में ही हैं, जबकि इसके बाद कई बार साउथ चाइना सी के अंदर अमेरिका और अन्य देशों के जहाजों को भी देखा गया, लेकिन चाइना कोई डिप्लॉयमेंट नहीं किया। इससे एटलीस्ट ये साफ़ हो जाता है कि चाइनीज़ नेवी के कमज़ोरी पूरा दुनिया के सामने खुल चुका है और चाइनीज़ नेवी भी अब अपने इस तरीके के घटिया प्रोडक्ट को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान है। इवन दोस्तों, कई दशक पुराना हल के ऊपर बनाया हुआ aircraft carrier मतलब लियोनिंग, जो कि एक तरीके से डैमेज हल का ही इस्तेमाल करता है, उसमें अब तक ऐसा कोई क्षति का कोई भी रिपोर्ट नहीं आया। इससे आप लोग समझ सकते होंगे कि किसी अन्य देश के पुराना सेकेंड हैंड प्रोडक्ट या फिर कहे तो रिटायर्ड हो चुका प्रोडक्ट भी चाइना के नए नए वाले प्रोडक्ट से भी बेहतर होता है। पर दोस्तों, जो चाइना के न्यूज़ एजेंसीज हैं, जो कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के ही मुखपत्र होते हैं, उनके द्वारा भी इन घटनाओं का कोई भी रिपोर्ट नहीं किया गया। दोस्तों, आए दिन चाइनीज़ मीडिया के बढ़ चढ़ के बयानबाजी के बारे में आप लोग सुनते होंगे, पर इस तरीके के फेलियर के बाद चाइनीज़ मीडिया भी चुप है और अब तक ऐसे ट्वीट या फ़ोटो को लेके उनके तरफ़ से भी कोई प्रतिक्रिया नहीं दिया गया। एटलीस्ट ये तो साबित करता है कि चाइना के aircraft carrier के ऊपर ज़रूर कोई बड़ा हादसा हुआ है या फिर aircraft carrier ज़रूर कोई बहुत बड़ा क्षति के अंदर से गुजर रहा है, जिसे एटलीस्ट इतना जल्दी रिकवर करना चाइना के लिए पॉसिबल नहीं है। इवन अगर चाइना इसे लेपापोती करके रिकवर कर भी लेता है तो ये इतना कारीगर नहीं होगा कि इसे किसी लड़ाई के दरमियान चाइना इस्तेमाल कर सके। दोस्तों, लड़ाई के दरमियान अगर अपने ही एयरक्राफ्टों के लैंडिंग या फिर टेक ऑफ़ के वजह से aircraft carrier का दो टुकड़ा हो जाता है तो दुश्मन को तो अपना मिसाइल या एयरक्राफ्टों के खर्चे को भी करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि कुछ रिपोर्टों में जो चाइना के ये aircraft carrier का डैमेज है, उसके भी कारणों का आकलन लगाया गया। संभावित चाइना के द्वारा जो घटिया क्वालिटी के प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जाता है, उसकी ही वजह से ये aircraft carrier एक साल के ऑपरेशन के बाद ही ऐसे टूट के दो टुकड़ा होने के कगार पे आ गया है, जबकि कई सारे अन्य रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि चाइना हड़बड़ी में अमेरिका की बराबरी करने के चक्कर में जो कम से कम समय के अंदर aircraft carrier का डेवलपमेंट किया है, उसमें कई सारे ऐसे फ्लॉज रह गया है जो आने वाले समय में भी इसी तरीके के मुश्किलों का कारण बनेगा। दोस्तों, ये जो डैमेज है, ये बेसिकली कोई छोटा मोटा डैमेज नहीं, बल्कि structural damage है। मतलब चाइना के aircraft carrier के स्ट्रक्चर के ऊपर ही क्रैक्स आया है और इसे ऐसे लेपापोती करके चाइना सुधार नहीं सकता। हाँ ये अलग बात है कि लेपापोती करके चाइना ये दिखा सकता है कि उसके aircraft carrier के ऊपर कोई डैमेज नहीं हुआ, पर असल में ये अंदर वैसा ही रहेगा और चाइनीज़ पायलटों के लिए हमेशा डर का कारण बना रहेगा। दूसरी तरफ़ ये घटना चाइना के बड़े बड़े सपनों के ऊपर भी पानी फेरना होगा, क्योंकि चाइना सपना देख रहा है 2050 तक अपने बेड़े में 10 एयरक्राफ्ट कैरियरों को शामिल करेगा। पर अगर ऐसा हालत हो तो 10 aircraft carrier तो चाइना अपने बेड़े में शामिल ज़रूर कर लेगा, लेकिन उनमें से 2050 तक कितना aircraft carrier टूट के दो टुकड़ा हो जाएगा, इसका भी कोई गारंटी नहीं रहेगा। दोस्तों, इवन आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि हाल ही में चाइना के जो दूसरा डोमेस्टिक बिल्ड aircraft carrier है, उसका भी कई तरीके का फ़ोटो रिलीज़ करते हुए चाइना के तरफ़ से छाती पीटा जा रहा है कि वो अपना और एक सुपर कैरियर का डेवलपमेंट कर रहा है। पर इस घटना के बाद एटलीस्ट ये साबित हो गया है कि चाहे चाइना जो भी बना ले, वो कागज़ के टुकड़े से बढ़ के कुछ नहीं है। और दूसरा, तीसरा क्या, चाइना दस भी aircraft carrier बना ले तो वही हालत चाइना का रहेगा जो फ़िलहाल अभी है। इवन इसके अलावा चाइना के पास aircraft carrier जैसे जहाजों को इस्तेमाल करने का इतना भी एक्सपीरियंस नहीं है कि वो समझ सके कि एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर किस तरीके का दबाव आता है और किस तरीके के प्रेशर के अंदर से ऐसे जहाजों को ऑपरेट करना पड़ता है। चाइना के लियोनिंग aircraft carrier को लेकर भी रशिया की तरफ़ से एक रिपोर्ट में ये खुलासा किया गया था कि चाइना का ये जो aircraft carrier है, ये असल में कोस्टल ऑपरेशन के लायक भी नहीं है और चाइना इसका इस्तेमाल सिर्फ़ ट्रेनिंग के लिए ही कर सकता है। दूसरी तरफ़ दूसरा aircraft carrier का ये हालत और दोस्तों इससे एटलीस्ट ये तो साबित है कि चाइना फ़िलहाल aircraft carrier के रेस से बाहर ही है और वो अपने दूसरे हथियारों के जैसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी अपने बेड़े में संख्या बढ़ाने के लिए ही शामिल कर रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।